अवध की स्थिति को देखिए और समझिए कि किस तरह के नतीजे यहां देखने को मिले। जी हां, अवध 21 जिले, 21 में से 20 पर भाजपा का कब्जा, यानी एक तरफा बढ़त भारतीय जनता पार्टी की अवध में देखने को मिली। बिल्कुल 5 जिलों में पहले से निर्विरोध जीत चुकी थी भारतीय जनता पार्टी। अवध के 21 जिलों की स्थिति हम बता रहे हैं। इटावा में सपा की निर्विरोध जीत हुई थी, 16 जगह मतदान, सभी 16 जगह भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की है अवध में। तो ये अवध की तस्वीर निकलकर सामने आ रही है कि किस तरह की स्थिति अवध में बनी है और भारतीय जनता पार्टी एक तरफा बढ़त। अब बात सपा की, अवध में भी जिला पंचायत सदस्यों के नंबर सपा के पास ज्यादा थे, लेकिन Zila Panchayat Adhyaksh की सीट पर कब्जा जमाने में समाजवादी पार्टी क्यों पिछड़ी। देखिए अंबेडकर नगर की बात कर लेते हैं, सपा के पास नंबर ज्यादा थे लेकिन सपा को इस सीट से हाथ धोना पड़ा। फर्रुखाबाद में यही स्थिति थी, यहां भी हाथ धोना पड़ा। इसके अलावा कन्नौज, मैं माफी चाहूंगा, कन्नौज में भी यही स्थिति थी, लखनऊ में यही स्थिति थी, अमेठी, औरैया, सुल्तानपुर, अयोध्या में भी यही स्थिति थी, लेकिन वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी जीती। औरैया में यही स्थिति थी, कानपुर नगर में यही स्थिति थी, कानपुर देहात में निर्दलीय को भारतीय जनता पार्टी ने समर्थन दिया और उसको अपने पाले में शामिल कर लिया। तो ये अवध की स्थिति रही। जल्दी से पूर्वांचल पर भी एक नजर डाल लेते हैं कि पूर्वांचल की क्या तस्वीर निकलकर सामने आई है। 21 में से 16 जिलों में भाजपा की जीत हुई है पूर्वांचल के। जी हां, 21 में से 16, 3 जिलों में पहले ही निर्विरोध जीत चुकी थी भारतीय जनता पार्टी और उसके बाद जो चुनाव हुआ 18 में मतदान, 13 में भाजपा की जीत हुई है पूर्वांचल में। 3 सीट पर समाजवादी पार्टी जीती है। जौनपुर में धनंजय सिंह की पत्नी निर्दलीय जीती है, प्रतापगढ़ में राजा भैया की पार्टी जीती है, उनकी पार्टी की महिला प्रत्याशी प्रतापगढ़ में जीती है। तो ये पूर्वांचल का गणित निकलकर सामने आ रहा है, जो हमने आपको बताया कि क्या स्थिति है। जल्दी से बुंदेलखंड पर भी एक नजर डाल लेते हैं। बुंदेलखंड की बात करें तो सभी 7 जिलों में भाजपा की जीत, यानी बुंदेलखंड में 4 जिलों में निर्विरोध जीत हुई थी भारतीय जनता पार्टी की। और उसके बाद जो स्थिति बनी, जी हां, उसके बाद जो स्थिति बनी वो आपके सामने है कि किस तरह से हमीरपुर, महोबा, जालौन में भी भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की। सभी 7 जिलों में भाजपा की यहां पर जीत हुई है, एक तरफा जीत भारतीय जनता पार्टी की। 4 जिलों में निर्विरोध जीत हुई थी भारतीय जनता पार्टी की बुंदेलखंड में। तो ये बिल्कुल।